हिसार में डॉक्टर्स को चढ़ गया है बुखार, हर एक डॉक्टर को बुखार चढ़ गया है। अब तक आप लोगों ने सुना था कि डॉक्टर्स बुखार का इलाज करते थे, लेकिन ये क्या सिचुएशन बनी कि डॉक्टर्स को बुखार चढ़ गया। तो जानने की कोशिश करते हैं, इस वक्त हम हिसार के संकल्प हॉस्पिटल के अंदर मौजूद है और हमारे साथ डॉक्टर संगीत मौजूद है। डॉक्टर संगीत, मुझे ये बताइए, मैंने सुना है कि हिसार के सभी डॉक्टर्स को बुखार चढ़ गया है, ये किस तरीके का बुखार है?
ये क्रिकेट का बुखार है मैम। अभी सर्वेश ने क्रिकेट टूर्नामेंट करवाई है जो सर्वेश क्रिकेट लीग के नाम से, और बहुत अच्छी और कामयाब टूर्नामेंट जा रही है। अभी हम मिलके पैथ काइंड के साथ जे जे यूनिवर्सिटी में क्रिकेट टूर्नामेंट करा रहे हैं, जिसके हमने 16 टीमें हमने लेनी थी, जिसमें हमारे पास 30-35 टीमें आ चुकी हैं। जिस चीज़ को हम देखते हुए कि, कि लोग कितने क्रेजी हैं क्रिकेट के अबाउट में, तो वो अभी एक टूर्नामेंट शुरू कर रहे हैं 17 तारीख से, जिसका इनॉग्रेशन करेंगे कमल गुप्ता जी।
हम्म।
और इसमें आसपास के सभी नामी गिरामी डॉक्टर्स, उनके स्टाफ और उनके मैनेजमेंट के मेंबर्स, ये सभी लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और यही चीज़ बताने के लिए आज आप लोगों को बताया है कि सत्रह
मुझे ये बताइए, ये जो आप क्रिकेट टूर्नामेंट करवा रहे हैं, ये आखिरकार करवा कहाँ पर रहे हैं?
ये जे जे यूनिवर्सिटी के अंदर एक क्रिकेट स्टेडियम है, उसी के अंदर करा रहे हैं।
हम्म।
अपने हिसार में सबसे बेस्ट स्टेडियम जे जे यूनिवर्सिटी के अंदर ही है और बहुत अच्छा स्टेडियम है और बहुत अच्छा वहाँ पे माहौल है एक प्रोफेशनल्स के खेलने का।
हम्म। अच्छा, मुझे ये बताइए, अक्सर हम लोग देखते हैं कि क्रिकेट के अंदर डॉक्टर्स का हाथ थोड़ा सा तंग होता है, क्योंकि डॉक्टर्स को इतना टाइम नहीं मिलता कि अपने पेशेंट से बाहर निकल करके स्पोर्ट्स के ग्राउंड के तक पहुंच पाए। तो इस बार जो आप लोग ये टूर्नामेंट करा रहे हैं, क्या इसके अंदर अगर एम्पायर की बात की जाए, कमेंटेटर की बात की जाए, तो वो भी डॉक्टर ही करेंगे?
नहीं मैम, ये सब प्रोफेशनल्स की टीम्स हैं, चाहे वो अंपायर हों या कमेंटेटर हो, वो सारे प्रोफेशनल्स हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और लाइव स्कोरिंग भी प्रोफेशनल्स ही कर रहे हैं, ग्राउंड्समैन भी प्रोफेशनल्स हैं जो पिच को, ग्राउंड को मेंटेन कर रहे हैं।
ठीक है, मैंने सुना है कि एक लैब की ओपनिंग भी होने जा रही है सत्रह ही तारीख को, जिसका इनॉग्रेशन करने के लिए हिसार से विधायक कमल गुप्ता भी पहुंच रहे हैं। किस चीज़ का इनॉग्रेशन है?
ये लैब है पैथकाइंड लैब, और ये एक पैन इंडिया लैब है जिसकी हंड्रेड ब्रांचेज है पैन इंडिया में, और हिसार में हम इसको शुरू करने जा रहे हैं संकल्प हॉस्पिटल के साथ में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसी के इनॉग्रेशन के लिए हमने ये क्रिकेट लीग टूर्नामेंट रखा है, जिससे हम डॉक्टर्स के साथ कनेक्ट करेंगे। और डॉक्टर एज you know कि बहुत बिजी रहते हैं अपनी शेड्यूल में, तो उनको एक टाइम मिलेगा कि वो एक एंटरटेन भी कर पाएंगे और जो हमारी लैब है उसके बारे में भी वो लोग जान पाएंगे।
हम्म। डॉक्टर संगीत, मुझे ये बताइए, ये पैथकाइंड लैब जो आप लोग शुरू कर रहे हैं, ये हिसार की जितनी लैब्स हैं उनसे अलग कैसे होगी?
मैम, ये कॉर्पोरेट लैब्स है, इनका जो सिस्टम है वो बहुत एडवांस है। इनकी ऑलरेडी एक लैब गुड़गांव में है जो पूरे हरियाणा की ड्रेनेज उनके पास होती है कि जो हमारे बड़े लेवल के सैंपल्स होते हैं जो गुड़गांव या दिल्ली जाते हैं, वो इन्हीं लोगों के पास जाते हैं। और उसी लेवल का हम सिस्टम यहाँ शुरू करने जा रहे हैं अपने नए वाले हॉस्पिटल में, कि जिसमें हम रोहतक, हिसार, आपका टोहाना, उसके बाद आपका सिरसा, राजगढ़, उन लोगों को हम अच्छी सर्विसेज दे सके सैंपल्स के रूप में, क्योंकि जो सैंपल यहाँ से गुड़गांवा जाता है वो तीन दिन में होता है, लेकिन उसके आने जाने में दो दिन लग जाते हैं, काम तो उसने एक दिन में ही करना होता है। वो चीज़ अब यहाँ की यहीं होगी तो वो और ज़्यादा हमारे लिए अच्छी होगी, पेशेंट्स को रिपोर्ट जल्दी मिलेगी और डॉक्टर, सभी डॉक्टर्स को, सीनियर जो सुपर स्पेशलिटी के डॉक्टर हैं उनको भी इसके रिपोर्टिंग से बहुत मदद मिलेगी अपने काम।
हम्म। ये क्रिकेट टूर्नामेंट की आप बात बता रहे हैं जो आप सैटरडे संडे को, हर सैटरडे संडे को करवाने जा रहे हैं, आपको लगता है कि डॉक्टर्स को इतना टाइम मिल पाएगा अपने पेशेंट से?
ये तो आपने पहले ही बताया कि बुखार चढ़ चुका है क्रिकेट का, और क्रिकेट का बुखार पूरे इंडिया में है, डॉक्टर्स को भी है।
डॉक्टर्स को चढ़ चुका है, लेकिन डॉक्टर्स अपने पेशेंट का बुखार सैटरडे संडे को कैसे उतारेंगे?
वो लगभग हमारे पास जितने टीम्स हैं उसमें सभी डॉक्टर्स अवेलेबल हैं और वो सभी डॉक्टर्स आने के लिए फुल तैयार हैं।
हम्म।
वो उनकी मैनेजमेंट है, वो कैसे आते हैं, लेकिन आपको सब ग्राउंड पे मिलेंगे। आप ग्राउंड पे हर सैटरडे संडे देख पाएंगे और लाइव स्कोरिंग भी होगी इसकी। लाइव स्कोरिंग हम आपके चैनल को भी भेज देंगे, तो आप उसमें देखना सभी डॉक्टर जो नामी गिरामी डॉक्टर्स हैं वो अवेलेबल होंगे।
डॉक्टर संगीत, ये क्रिकेट टूर्नामेंट का फ़ायदा कितना मिलने वाला है डॉक्टर्स को?
डॉक्टर्स को तो फ़ायदा है कि उनके लिए स्ट्रेस कम करता है, स्टाफ का फ़ायदा ही रहता है कि स्टाफ और डॉक्टर आपस में इंटरेक्शन करते हैं, एक हेल्दी इन्वायरमेंट क्रिएट होता है आपस में। प्लस फिटनेस तो सबको ही ज़रूरी है। अब डॉक्टर बैठे रहते हैं, वैसे कहीं जाते ही नहीं, तो इस बहाने कम से कम वो फिटनेस पे ध्यान दे लेंगे थोड़ा सा।
हम्म। तो सर आपको क्या लग रहा है कि अगर फिटनेस की बात की जाए तो डॉक्टर्स क्या फिट नहीं रहते हैं कि उनको अब जो क्रिकेट के अंदर आकर के फिटनेस बनानी पड़ेगी?
नहीं, फिट रहते हैं डॉक्टर्स, जिमिंग करते हैं, गेम्स भी खेलते हैं, लेकिन एक कोलेब्रेशन जो है, क्रिकेट ऐसा गेम है जिसमें बहुत सारे लोग जुड़ते हैं, मिलके खेलते हैं।
हम्म। हम्म।
अभी वो अपना जो शेड्यूल उनका रहता है इंडिविजुअल रहता है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि वो सब लोग इकट्ठे होके आएंगे।
हाँ, हाँ।
इसमें काफ़ी सारे हॉस्पिटल्स की टीम पार्टिसिपेट कर रही है जो हिसार के
यानी कि अलग-अलग हॉस्पिटल के अलग-अलग डॉक्टर्स एक ही टीम के अंदर बनने वाले हैं।
नहीं नहीं, हर हॉस्पिटल की अलग टीम है। तो हर, हाँ, एक हॉस्पिटल के डॉक्टर अपनी टीम के साथ खेलेंगे, अपनी टीम से खेलेंगे और दूसरे हॉस्पिटल के साथ उनका मैच होगा, तो इन, उनका भी इंटरेक्शन रहेगा।
हाँ, अच्छा। ओके। ठीक है। हम्म।
और ये काफ़ी उनका जो शेड्यूल रहता है बहुत हेक्टिक होता है, बट यहाँ पे उनको एक ऐसा चांस मिल रहा है कि वो बहुत मतलब स्ट्रेस फ्री होके मिल के लोगों के साथ गेम खेल पाएंगे। और
तो ये टूर्नामेंट्स कैसे होने वाले हैं? वन डे होने वाला है, टी ट्वेंटी होने वाला है, फिफ्टी फिफ्टी ओवर का मैच होने वाला है, या फिर इस बार जो है हॉस्पिटल की प्रीमियर लीग करवा देंगे आप लोग?
ये हाँ, ये हॉस्पिटल प्रीमियर लीग ही आप इसको कह सकते हैं, पैथकाइंड जिसको ऑर्गेनाइज करा रहा है।
हम्म। जी।
तो ये पंद्रह पंद्रह ओवर के मैचेस होंगे।
ठीक है।
हाँ, एक दिन में दो से तीन मैचेस हम शेड्यूल करे हुए हैं और उसकी लाइव स्ट्रीमिंग हम कराएंगे यूट्यूब और फेसबुक चैनल्स पे।
हाँ, हाँ। अच्छा डॉक्टर संगीत, मुझे ये बताइए कि आप लोगों ने क्रिकेट टूर्नामेंट तो आयोजित करा दिया है, डॉक्टर्स भी वहाँ पर पहुँच जाएंगे, क्रिकेट भी जमकर खेलने वाले हैं और लोग मज़ा भी बहुत ज़्यादा लेंगे। पहली बार हिसार के अंदर क्रिकेटर्स आपको डॉक्टर्स के रूप के अंदर दिखने वाले हैं, लेकिन कैश प्राइज या फिर कोई और प्राइज क्या रहने वाला है जिसे मिलने के लिए इतने सारे डॉक्टर्स उसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे?
मैम सबसे बड़ा तो वहाँ पे जो प्राइज़ है वो हेल्दी इन्वायरमेंट है, वो वहाँ पे हेल्दी इन्वायरमेंट मिलेगा और डॉक्टर्स को कैश प्राइज़ की ज़रूरत नहीं है।
हाँ। जी।
जिन डॉक्टर्स की मैं नाम ले रहा हूँ उन पे लाखों करोड़ों की संपत्ति ऑलरेडी है और जिसके जो उनके साथ खेलने वाले हैं वो सिर्फ खुशी के लिए यहाँ पे आ रहे हैं और यहाँ पे सिर्फ प्राइज़ है और एक अपने ही मतलब माहौल है।
जी। यानी कि उनका एंटरटेनमेंट ही उनके लिए कैश प्राइज है।
यस, और ट्रॉफी जो हम दे रहे हैं, अगर वो ट्रॉफी जीत के जाते हैं, एक खुशी महसूस करते हैं, नेक्स्ट ईयर में भी दोबारा ये टूर्नामेंट होती है, फिर दोबारा एक एंथुजियास्टिक होता है कि भाई हम इस बार ट्रॉफी जीते, तो ये एक सिस्टम चलाने की प्राइस है।
हम्म। आपको क्या लगता है एक ही हॉस्पिटल की अगर 11 लोगों की टीम बनाई जाएगी तो उससे हॉस्पिटल को कितना फ़ायदा होगा?
देखिए, हम एक दूसरे से इंटरेक्ट हो रहे हैं हॉस्पिटल्स, जो एक दूसरे को जानते नहीं थे कौन सा स्टाफ कैसा है, डॉक्टर्स कैसे हैं, तो वो हमें एक हेल्थी माहौल मिल रहा है वहाँ पर काफ़ी अच्छा।
हम्म।
और रही बात अभी आप हेल्थ कॉन्शियस को लेके कर रहे थे कि अब हमें आदत पड़ चुकी है, पहले हम आठ बजे उठते थे और दस बजे हॉस्पिटल, अब हम पाँच बजे उठते हैं और ग्राउंड में पसीना बहाते हैं।
हम्म।
पिछले एक महीने से लगे हुए हैं प्रैक्टिस पे, ठीक है, अपनी फिटनेस पे ध्यान देने के लिए। तो सभी डॉक्टर्स और सभी हॉस्पिटल्स वाले यही कर रहे हैं। आप किसी ग्राउंड में चले जाइए, आज की डेट में डॉक्टर्स की टीम आपको हर ग्राउंड में मिलेगी प्रैक्टिस करती हुई।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, टोटल मैचेस कितने रखे गए हैं?
मैम नियर अबाउट जो है ये थर्टी वन मैचेस के आसपास आ रहे हैं जी, और फाइनल को लेके।
ठीक है। हम्म। तो क्या इसके अंदर सिर्फ डॉक्टर्स ही पार्टिसिपेट करेंगे या फिर जो स्टाफ है वो भी हिस्सा लेंगे?
स्टाफ भी ले सकता है, एक हॉस्पिटल का कोई भी डॉक्टर है, स्टाफ है या उसका कोई फोर्थ क्लास है, मतलब वो हॉस्पिटल का ही हो, वो सब पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
कोई रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा या फिर डॉक्टर्स अपने आप ही चूज़ करेंगे?
वो करवा चुके हैं। नहीं नहीं, वो उन्होंने टीम अपनी दे चुके हैं, सभी डॉक्टर्स अपनी टीम दे चुके हैं, अपने प्लेयर्स के नाम दे चुके हैं, रजिस्ट्रेशन हो चुका है। एक दो हॉस्पिटलों हमें जो बाद में रजिस्ट्रेशन आए उनको हम ले भी नहीं पाए कुछ हॉस्पिटल्स को, ये भी हमारा दुर्भाग्य है क्योंकि हमारे पास जो ग्राउंड का समय है वो सिलेक्टेड है और मतलब जो हमारे इकतीस मैच का हमने फिक्स किया हुआ, आगे सर्दी आ रही है, दिन छोटे हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा इशू है।
हम्म, क्या समय क्या है? जी।
नेक्स्ट ईयर में भी जो टीमें इस बार हम नहीं ले पाए तो उनको भी ले लें।
तो वही हिसार के लोगों को एक बहुत बड़ी सुविधा मिलने वाली है। जो सैंपल आज तक गुड़गांव के अंदर और बड़ी-बड़ी एनसीआर सिटीज़ के अंदर जाया करते थे, वो पैथकाइंड लैब इस बार हिसार के अंदर खुलने वाली है और 17 दिसंबर को इसकी ओपनिंग हिसार के विधायक और नगर निकाय मंत्री डॉक्टर कमल गुप्ता करने वाले हैं। साथ ही साथ डॉक्टर्स को इसका फीवर तो चढ़ा ही है और हिसार की जनता को डॉक्टर्स को क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर देखने का फीवर चढ़ चुका है। तो आप लोग भी हो जाइए तैयार, क्योंकि इस बार क्रिकेटर्स के रूप के अंदर विराट कोहली नहीं बल्कि हिसार के वो डॉक्टर्स दिखाई देंगे जो आज तक आपको ऑपरेशन थिएटर के अंदर ऑपरेशन करते हुए दिखाई देते थे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। अगर कोई हॉस्पिटल स्टाफ भी इसको देख रहा है तो इस वीडियो को जो है बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि डॉक्टर्स की एनर्जी इसके अंदर लगने वाली है और कितनी एनर्जी वो लगाने वाले हैं ये तो अब देखने वाली बात होगी आने वाले समय के अंदर ही। खैर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि पैथकाइंड लैब की हिसार के अंदर ओपनिंग होने जा रही है जो पैन इंडिया के अंदर खुली हुई है, लेकिन हिसार के अंदर आने के बाद हिसार के लोगों को कितना फ़ायदा इसका मिलने वाला है वो भी अब आने वाले समय के अंदर देखने वाली बात है। खैर वीडियो को शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।